हेलो, क्या आप जानते हो कि आज के दिन में सबसे ज्यादा डिमांड में कौन सी प्रोडक्ट है? यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा, ये है Pharmaceutical प्रोडक्ट। यस, आज जो है, आज के दिन में सबसे इंपॉर्टेंट जो है कोई प्रोडक्ट हो तो है Pharmaceutical प्रोडक्ट, और इसकी डिमांड डे बाय डे बढ़ती जा रही है और इंडिया का बहुत ही बड़ा इसमें योगदान है, इंडिया का बहुत ही बड़ा योगदान है और इंडिया बहुत ही ज्यादा मात्रा में Pharmaceutical प्रोडक्ट दुनिया को Export करता है। तो ये वीडियो में आपको बताऊंगा टॉप टेन Countries कौन सी है जहां पे Pharmaceuticals प्रोडक्ट Export होती है, तो इंडिया टोटल Export. तो मैं आपको यहाँ पे डेटा की बात करूं तो एटीन नाइनटीन में three lakh thirty thousand seventy eight million USD, कितना? Three lakh thirty thousand seventy eight million USD का Export हुआ था एटीन नाइनटीन में। और अभी लेटेस्ट अपडेट के हिसाब से उन्नीस बीस में, मतलब लास्ट क्वार्टर अप्रैल टू जनवरी बाकी है, तो उसका जो Export है वो है two lakh sixty three thousand nine hundred eighty million dollar. कितना मिलियन डॉलर का Export है। तो इतना बड़ा इसका मार्केट है। तो टॉप टेन कंट्री कौन सी है? तो सबसे ज्यादा हम Export करते हैं यूएसए को। किसको? सबसे ज्यादा हमारा जो प्रोडक्ट है वो Export हो रहा है यूएसए को। तो यहाँ पे मैं आंकड़ों की बात करूं तो इंडिया से यूएस में Export है five thousand three hundred eleven million dollar. कितना? Five thousand three hundred eleven million dollar. Second country है साउथ अफ्रीका, जिसमें Export है फोर हंड्रेड फोर्टी मिलियन यूएसडी। कितना है? फोर हंड्रेड फोर्टी मिलियन यूएसडी। उसके बाद आता है रशिया। रशिया को हम कितना Export करते हैं? Pharmaceutical हम रशिया को कितना Export करते हैं? Three hundred ninety two point sixty million USD. कितना Export है हमारा? Three hundred ninety two point sixty million USD का हम लोग Export करते हैं, जो हमने किया है। मतलब ये, ये आंकड़े हैं उन्नीस बीस के, जो है उन्नीस बीस के आंकड़े हैं ये। फोर्थ है यूके, यूनाइटेड किंगडम। यूके को हम कितना Export करते हैं? Three hundred eighty one point eighty seven million USD का हम यूके को Export करते हैं। उसके बाद है नाइजीरिया। यस, नाइजीरिया जो है अफ्रीकन कंट्री है, बट इंडिया से आपको बताऊं नाइजीरिया में दूसरी भी प्रोडक्ट बहुत अच्छी Export हो रही है, बहुत अच्छी Export हो रही है। तो Pharmaceutical कितना Export हो रहा है? Three hundred twenty nine point fifty five million US dollar का Export नाइजीरिया में हो रहा है। उसके बाद है Brazil. Yes, one of the good country and big country is Brazil. तो ब्राजील में हमारा Export है two hundred forty eight point zero one million USD. कितना मिलियन यूएसडी का हमारा Export है। तो हम यहाँ पे भी Export कर सकते हैं। अगर आप Pharmaceutical Export करना चाहते हो तो ये कंट्री आपके टारगेट मार्केट में हो सकती है, आपके रडार में हो सकती है। और यहाँ पे यहाँ पे एक कंट्री में आप Pharmaceutical Export कर सकते हैं, Pharmaceutical Export कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे YouTube पे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं सर Pharmaceutical Export पे वीडियो बनाए, तो फार्मा का प्रोडक्ट जो है आप Export कर सकते हैं, बट थोड़ा उसका जो लाइसेंस होता है, उसका सर्टिफिकेशन होता है और सामने सामने वाली कंट्री में उसका अप्रूवल होता है, उसका थोड़ा ध्यान रखना है आपको। थोड़ा मतलब उसका जो लाइसेंस का प्रोसेस थोड़ा जो है लेंदी रहता है, थोड़ा डिफिकल्ट रहता है, इतना डिफिकल्ट नहीं है। जो एक्सपर्ट है उस लिए कोई, उसके लिए कोई डिफिकल्ट नहीं है, बट आम आदमी है, थोड़ा क्या है Pharmaceutical है, तो थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है। ये एक आपको ध्यान में रखना है। जैसे दूसरी जो प्रोडक्ट होती है जैसे कि हैंडीक्राफ्ट हो गया, फर्नीचर को, वो बहुत ईजी है, उसमें कोई लाइसेंस सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, कोई अप्रूवल वगैरह नहीं चाहिए इतना, वो नॉर्मल फ्री फ्री मतलब प्रोडक्ट, ये भी फ्री प्रोडक्ट है, बट गवर्नमेंट इसको थोड़ा कंट्रोल करती है और दूसरा इसका लाइसेंस और सर्टिफिकेशन का ध्यान रखना होता है। तो जर्मनी को हमारा कितना Export है, two forty point twenty one million US dollar का हम लोग जर्मनी को Export करते हैं। उसके बाद आता है कनाडा। कनाडा को हम कितना Export करते हैं, two two three point twenty five million USD का हम लोग कनाडा को Export करते हैं। ऑस्ट्रेलिया, उसके बाद आता है ऑस्ट्रेलिया, तो ऑस्ट्रेलिया को हम कितना Export करते हैं, two one four point seventy seven million dollar का हम ऑस्ट्रेलिया को Export करते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहूंगा कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है। देखिए ऑस्ट्रेलिया जो है बहुत ही अच्छा कंट्री है और वहां पे दूसरी सारी प्रोडक्ट भी Export होती है। क्या है, वहां पे दूसरी सारी प्रोडक्ट भी Export होती है। तो ऑस्ट्रेलिया जो है आपका टारगेट मार्केट हो सकता है।
और आप।
आप export import business शुरू करना चाहते हो तो ऑस्ट्रेलिया आपका टारगेट मार्केट हो सकता है। बहुत ही अच्छा कंट्री है, बहुत सारी प्रोडक्ट की वहां पे डिमांड है, तो ऑस्ट्रेलिया में भी आप Export कर सकते हो। यहाँ पे देखो आपको स्टेटिस्टिक देखना पड़ेगा, आपकी कोई भी प्रोडक्ट export import करना चाहते हो तो आपको स्टेटिस्टिक देखना पड़ेगा। स्टेटिस्टिक के हिसाब से आप export import business कर सकते हो, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। उसके बाद आता है फिलीपाइंस। तो फिलीपाइंस को हम कितना Export करते हैं, तो इंडिया जो है फिलीपाइंस को Export करता है तो two zero one point eighty million USD का हम लोग फिलीपाइंस को हम लोग Export करते, फिलीपाइंस को हम लोग Export करते। तो ये थे टॉप टेन कंट्री जहां पे इंडिया Export करता है सबसे ज्यादा Pharmaceutical प्रोडक्ट। तो आप ऐसे कौन सी प्रोडक्ट के बारे में जान, जानना चाहते हो, यहाँ पे नीचे कमेंट कीजिए, मैं वो प्रोडक्ट के बारे में भी वीडियो बनाऊंगा। और आपको कोई भी export import के बारे में क्वेरी है तो यहाँ पे नीचे कमेंट कीजिए, मैं उसका भी आंसर आपको वीडियो के माध्यम से जरूर से दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए एंड प्रैक्टिकली export import सीखना चाहते हो तो मेरा ट्रेनिंग आप ज्वाइन कर सकते हो। Let's go global together. Thank you.